में हम लोग C M R two thousand seventeen का रेगुलेशन नंबर ट्वेंटी सेवन देखेंगे। तो ये regulation basically qualification and appointment of manager के बारे में बताता है। तो जैसे हम लोग सबको पता है कि माइंस में किसी भी माइंस के वर्किंग और सुपरविज़न में सबसे इम्पोर्टेंट रोल manager का होता है, ठीक है। वही है जो माइंस में कैसे काम करना है, कहाँ काम होना है, क्या क्या प्रिकॉशंस लेने हैं और जितने भी ऑफिसर्स होते हैं सबको वो गाइड करते हैं। तो मेन रोल क्या होता है किसी भी माइंस के वर्किंग में manager का होता है। तो पहला पॉइंट क्या बोलता है कि कोई भी माइन, चाहे माइंस को नया माइंस को ओपन करना हो, बंद पड़े हुए माइंस को फिर से खोलना हो, या किसी भी नॉर्मल माइंस के वर्किंग में, किसी भी नॉर्मल माइंस के वर्किंग में एक manager होगा, यानी हर माइंस में एक manager होगा, ठीक है। सेकंड पॉइंट क्या बोलता है कि manager का मिनिमम एज कितना होगा, वो ट्वेंटी थ्री इयर्स होगा, ठीक है। ट्वेंटी थ्री इयर्स से कम उम्र के व्यक्ति को हम लोग किसी भी माइंस का manager को नियुक्त नहीं कर सकते। तो इसको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव के लिए इसको याद रखेंगे कि manager के लिए मिनिमम एज कितना होना चाहिए, ट्वेंटी थ्री इयर्स होना चाहिए। Manager किसको आंसर करेगा या किसके लिए आंसरेबल है, मतलब कि अगर कुछ होता है माइंस में तो जिम्मेदारी है manager का, ठीक है। और manager किसको रिपोर्ट करेगा तो वो ऑनर को करेगा या एजेंट को करेगा, ठीक है। तो जैसे भी प्राइवेट सेक्टर्स होते हैं तो उसमें माइंस का ऑनर जैसे कोई पर्सन है वो माइंस लिया है तो वो होता है। और जैसे पीएसयू है, गवर्नमेंट सेक्टर के माइंस है, जैसे कोल इंडिया है, एसईसीएल है, बीसीसीएल है, तो उसमें क्या होता है कि manager किसको रिपोर्ट करेगा, एजेंट को रिपोर्ट करेगा, ठीक है। फिर थर्ड पॉइंट है कि minimum qualification of manager for underground mines, कि manager का मिनिमम qualification कितना होना चाहिए। तो अंडरग्राउंड माइंस के लिए कितना होना चाहिए, तो अंडरग्राउंड माइंस के लिए, ठीक है, पहले देखते हैं। तो कोल प्रोडक्शन अगर 2500 टन से ज़्यादा है तो उस केस में manager का क्या एक्सपीरियंस होना चाहिए और manager का क्या qualification होना चाहिए, तो manager के पास होना चाहिए फर्स्ट क्लास managers सर्टिफिकेट, ठीक है। अगर 2500 टन से ज़्यादा है प्रोडक्शन, मंथली प्रोडक्शन, यानी हर मंथ अगर 2500 टन से ज़्यादा कोल वहाँ निकल रहा है उस माइन से, तो manager के पास होना चाहिए फर्स्ट क्लास manager सर्टिफिकेट। चूँकि ये अंडरग्राउंड माइंस है तो वो सर्टिफिकेट होना चाहिए अनरेस्ट्रिक्टेड। अनरेस्ट्रिक्टेड का अर्थ है कि manager ओपन कास्ट और अंडरग्राउंड दोनों में वो काम कर सकता है, वो अनरेस्ट्रिक्टेड सर्टिफिकेट है। और रेस्ट्रिक्टेड सर्टिफिकेट क्या होता है कि सिर्फ वो ओपन कास्ट में ही वैलिड होगा, अंडरग्राउंड में उससे हम उसको सर्टिफिकेट को रख के हम लोग काम नहीं कर सकते, ठीक है। किसी कोल माइंस में यदि प्रोडक्शन 2500 टन पर मंथ से कम है तो उस केस में manager का क्या qualification होना चाहिए, तो फर्स्ट क्लास manager हो सकता है और सेकंड क्लास manager, दोनों में से कोई भी हो सकता है। तो उसके पास फर्स्ट क्लास सर्टिफिकेट हो या सेकंड क्लास सर्टिफिकेट हो। चूँकि ये अंडरग्राउंड है इसलिए क्या होना चाहिए, सर्टिफिकेट हमेशा अनरेस्ट्रिक्टेड होना चाहिए, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है।
फिर आगे देखते हैं कि ओपन कास्ट माइंस में, तो ओपन कास्ट माइंस में यदि बीस हज़ार मीटर क्यूब से ज़्यादा हैंडलिंग हो रहा है मटेरियल का पर मंथ, तो उस केस में manager के पास क्या होना चाहिए, फर्स्ट क्लास manager सर्टिफिकेट। इसमें रेस्ट्रिक्टेड या अनरेस्ट्रिक्टेड कुछ भी हो चलेगा, ठीक है। और यदि बीस हज़ार मीटर क्यूब से कम है या बीस हज़ार मीटर क्यूब तक है तो उस केस में manager क्या होना चाहिए, फर्स्ट क्लास हो सकता है या सेकंड क्लास हो सकता है। फर्स्ट क्लास सर्टिफिकेट होना चाहिए manager का या सेकंड क्लास manager सर्टिफिकेट होना चाहिए। वो रेस्ट्रिक्टेड भी हो सकता है और अनरेस्ट्रिक्टेड दोनों हो सकता है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है अंडरग्राउंड में सिर्फ अनरेस्ट्रिक्टेड होना ही ज़रूरी है। कोई भी ओवरमैन का सर्टिफिकेट हो, manager का हो या फिर सेफ्टी ऑफिसर का हो, सबका जो सर्टिफिकेट होगा वो क्या होगा, अनरेस्ट्रिक्टेड होगा अंडरग्राउंड में। लेकिन ओपन कास्ट में रेस्ट्रिक्टेड भी चलेगा या अनरेस्ट्रिक्टेड भी चलेगा। तो सपोज कोई माइंस है, ठीक है, उस वो एक माइंस में कहीं थोड़े पोर्शन में ओपन कास्ट वर्किंग हो रहा है, थोड़े पोर्शन में अंडरग्राउंड वर्किंग हो रहा है, तो क्वेश्चन अराइज हो सकता है क्या दोनों माइंस के लिए अलग-अलग manager होंगे? एक ही माइंस के अंदर अगर ओपन कास्ट अंडरग्राउंड दोनों चल रहा है तो, तो उसका आंसर क्या है कि एक ही manager होगा। manager कितना होगा, सिर्फ वन होगा, और वो manager का क्लासिफिकेशन क्या होगा, वो फर्स्ट क्लास manager सर्टिफिकेट उसके पास होना चाहिए। चूँकि यहाँ अंडरग्राउंड भी चल रहा है तो उनके पास जो सर्टिफिकेट होगा वो अनरेस्ट्रिक्टेड होना चाहिए, ठीक है। अब है कि किसी माइंस में अगर सपोज manager के पास फर्स्ट क्लास सर्टिफिकेट नहीं है, लेकिन वहाँ प्रोडक्शन 2500 टन से ज़्यादा हो रहा है या फिर बीस हज़ार मीटर क्यूब से ज़्यादा मटेरियल हैंडलिंग हो रहा है पर मंथ, तो वैसे केस में चीफ इंस्पेक्टर अगर चाहें तो वो थोड़ा सा रिलैक्सेशन प्रोवाइड कर सकते हैं कुछ सीमित समय के लिए, ठीक है। तो manager के लिए जो qualification है उसमें रिलैक्सेशन कौन प्रोवाइड कर सकता है, अगर क्वेश्चन आए तो उसका आंसर होगा चीफ इंस्पेक्टर, है ना। फिर आगे देखते हैं कि यदि किसी आदमी के पास, manager के पास सपोज बीस हज़ार मीटर क्यूब से ज़्यादा मटेरियल हैंडलिंग हो रहा है पर मंथ, और वहाँ पर जो manager है उसके पास फर्स्ट क्लास manager सर्टिफिकेट नहीं, उसके पास सेकंड क्लास manager सर्टिफिकेट है सपोज, तो उसको परमिट कर सकता है चीफ इंस्पेक्टर manager के लिए, ठीक है। लेकिन वो परमिशन मैक्सिमम कितना टाइम के लिए होगा, वो मैक्सिमम टाइम पीरियड है बारह मंथ के लिए, ठीक है। फिर से एक बार देखते हैं, यदि कोई माइंस ऐसा है कि जिसमें qualification होना चाहिए फर्स्ट क्लास manager सर्टिफिकेट का manager के लिए, पर वो ऐसा कोई आदमी नहीं है जहाँ जिसके पास फर्स्ट क्लास manager सर्टिफिकेट हो, ऐसा एक आदमी जिसके पास सेकंड क्लास manager सर्टिफिकेट है, तो चीफ इंस्पेक्टर यदि चाहे तो कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस पे वो परमिट कर सकते हैं उस आदमी को टू एक्ट एज manager, ठीक है। लेकिन वो मैक्सिमम पीरियड कितना होगा, ट्वेल्व मंथ होगा, ठीक है।
अगला पॉइंट क्या बोलता है कि कोई भी पर्सन एक माइंस से ज़्यादा का manager नहीं हो सकता है। कोई भी आदमी एक ही माइंस का manager होगा। कभी-कभी क्या होता है कि एक ही manager है वो दो तीन माइंस को भी देखते हैं, तो ऐसा नॉर्मली संभव नहीं है, लेकिन ऐसा किया जा सकता है अगर कुछ ज़रूरत है, manager अवेलेबल नहीं है दूसरे माइंस में, ठीक है। तो चीफ इंस्पेक्टर के परमिशन से एक आदमी एक से ज़्यादा माइंस का manager के रूप में काम कर सकता है, लेकिन वो मैक्सिमम बारह मंथ के लिए, ठीक है। और यदि चीफ इंस्पेक्टर को लग रहा है कि वो आदमी दोनों माइंस या तीन माइंस को ठीक से नहीं देख पा रहा, अपना ड्यूटीज़ परफॉर्म प्रॉपरली नहीं कर पा रहा है, तो उस कंडी तो वो जो रिलैक्सेशन प्रोवाइड किए हैं चीफ इंस्पेक्टर उसको वो रिवोक कर सकते हैं, यानी उसको वो ख़त्म कर सकते हैं, ठीक है। ये फिफ्थ पॉइंट बोल रहा है। फिर आगे देखते हैं सिक्स पॉइंट क्या बोल रहा है कि सपोज़ क्या होता है कि अब manager दस दिन के लिए कहीं छुट्टी पे गया है या फिर manager का तबीयत ख़राब है, तो कोई भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में क्या होता है कि किसी और आदमी को चार्ज देना होता है उस पोस्ट का, तो manager अपना चार्ज किसको देगा? तो manager किसी वैसे व्यक्ति को चार्ज दे सकता है जिसके पास क्या हो, manager का सर्टिफिकेट हो, लेकिन वो चार्ज कितने टाइम तक मैक्सिमम दे सकता है, वो तीस दिन के लिए दे सकता है, ठीक है। तो manager सपोज छुट्टी पे जा रहा है, तो अगर तीस दिन के लिए वो छुट्टी पे जा रहा है या तीस दिन से कम के लिए जा रहा है, तो किसी भी व्यक्ति जिसके पास manager सर्टिफिकेट है, वो फर्स्ट क्लास manager सर्टिफिकेट हो या सेकंड क्लास manager सर्टिफिकेट हो, उसको manager चार्ज दे के जा सकता है। अगर तीस दिन से ज़्यादा के लिए किसी और व्यक्ति को चार्ज दे रहा है रेगुलर manager, तो उस केस में चीफ इंस्पेक्टर से क्या करना पड़ेगा, परमिशन लेना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। फिर आगे देखते हैं, हम जैसे manager किसी और व्यक्ति को चार्ज दे रहा है तो उस केस में वो उसको क्या करना पड़ेगा, ऑनर, एजेंट या manager राइटिंग में किसको इन्फॉर्म करेगा, रीजनल इंस्पेक्टर ऑफ माइंस को राइटिंग में इन्फॉर्म करेगा कि हम दस दिन के लिए छुट्टी पे जा रहे हैं, इस पीरियड में हम माइन, माइंस का चार्ज इस आदमी को, सपोज manager एक्स है उसका नाम, वो छुट्टी पे जा रहा है दस दिन के लिए, अब वो वाई को चार्ज देना चाह रहा है, तो ये क्या करेगा, रीजनल इंस्पेक्टर को इन्फॉर्म करेगा कि हम वाई आदमी को दस दिन के लिए माइंस का चार्ज दे के जा रहे हैं, वाई आदमी के पास फर्स्ट क्लास manager सर्टिफिकेट है या सेकंड क्लास manager सर्टिफिकेट है, जो भी है वो इन्फॉर्म करेगा। यदि तीस दिन से ज़्यादा के लिए छुट्टी पे जा रहा है तो फिर चीफ इंस्पेक्टर से परमिशन लेना पड़ेगा, ठीक है। आगे देखते हैं सेवन पॉइंट क्या बोलता है कि किसी वैसे आदमी जिसको manager का चार्ज मिला हुआ है तो उसकी पूरी ड्यूटी, उसकी पूरी जिम्मेदारी वही होगी जो manager का था, भले उसके पास फर्स्ट क्लास manager सर्टिफिकेट है या सेकंड क्लास manager सर्टिफिकेट है, इससे मतलब नहीं है। Manager का जो चार्ज ले रहा है उसकी पूरी जिम्मेदारी होगी उस माइंस की जो प्रीवियस manager का था।
अब फिर आठवां पॉइंट क्या बोलता है कि कोई भी manager यदि छुट्टी ले रहा है तो उसको तीस दिन पहले इन्फॉर्म करना पड़ेगा ऑनर या एजेंट को कि मैं छुट्टी पे जा रहा हूँ, ठीक है। नॉर्मली ये प्रोटोकॉल है कि तीस दिन पहले ही वो छुट्टी का आवेदन अपना देगा, लेकिन सपोज़ कुछ इमरजेंसी हो रहा है, ठीक है, उसके फैमिली में किसी की तबीयत ख़राब हो जा रहा है या उसको कहीं इमरजेंसी जाना है, तो शॉर्टर पीरियड में भी, शॉर्टर नोटिस पीरियड यानी कि दस दिन पहले भी बताएगा तो अगर एजेंट चाहे तो वो उसको छुट्टी को स्वीकार कर सकता है। क्लियर। नेक्स्ट पॉइंट क्या बोल रहा है कि कोई भी माइंस का manager किसी, कोई भी माइंस का ऑनर या एजेंट किसी भी manager को ट्रांसफ़र, डिस्चार्ज मतलब ड्यूटी से हटाना, ठीक है, या ड्यूटी से रिलीव करना या डिसमिस उसको हटाना ड्यूटी से, ठीक है, नहीं कर सकता जबकि वो उस manager की जगह किसी दूसरे manager को अपॉइंट नहीं कर ले। बात समझ में आ रहा है? फिर नाइन्थ पॉइंट क्या बोल रहा है कि कोई भी manager को ट्रांसफ़र या उसको ड्यूटी से रिलीव करना या ड्यूटी से डिसमिस करना तब तक किया नहीं जा सकता जब तक किसी रेगुलर manager को उस माइंस के लिए अपॉइंट नहीं कर लिया जाए। टेंथ पॉइंट क्या बोलता है कि सपोज manager दो चार दिन छुट्टी के लिए जा रहा है, ठीक है, तो वो किसी नॉर्मली manager छुट्टी लेगा नहीं, अगर वो छुट्टी ले रहा है तो वो क्या करेगा, इलनेस या इमरजेंसी के केस में छुट्टी ले रहा है, ठीक है, तो किसी ऐसे आदमी को चार्ज देगा जिसके पास कि फर्स्ट क्लास manager, अगर उसमें फर्स्ट क्लास मैनेजर्स का ज़रूरत था तो वो फर्स्ट क्लास manager सर्टिफिकेट वाले आदमी को देगा, अगर नहीं था है फर्स्ट क्लास manager वाला तो सेकंड क्लास manager सर्टिफिकेट वाले आदमी को देगा। यदि दोनों ही नहीं है तो क्या होगा, कोई ऐसे आदमी को देना चाह रहा है जिसके पास ना फर्स्ट क्लास manager सर्टिफिकेट है ना सेकंड क्लास manager सर्टिफिकेट है, वो suppose newly recruited management training है, तो फिर अगर उसके पास मतलब मिनिमम qualification नहीं है, तो ऐसे केस में क्या करेगा कि उसको चार्ज देने से पहले परमिशन लेना पड़ेगा किससे, चीफ इंस्पेक्टर से, और उसको साठ दिन से ज़्यादा का manager का चार्ज नहीं दिया जा सकता। अगर manager साठ दिन से ज़्यादा टाइम के लिए बाहर जा रहा है तो फिर वहाँ पर किसी दूसरे manager को रखना पड़ेगा जिसके पास मिनिमम qualification हो, ठीक है। नेक्स्ट इलेवन पॉइंट क्या बोल रहा है कि owner agent shall provide residential accommodation, कि जो भी ऑनर है या एजेंट है उस माइंस का, वो manager को या असिस्टेंट manager को वो माइंस से पाँच किलोमीटर मिनिमम मैक्सिमम डिस्टेंस पाँच किलोमीटर के अंदर रहने का घर देगा, ठीक है। और वो माइंस का जो manager है वो असिस्टेंट manager है, उसको सपोज कि माइंस है तो यहाँ से पाँच किलोमीटर के दूरी के अंदर रहने के लिए घर प्रोवाइड करेगा। और उस manager या असिस्टेंट manager को इसी घर में रहना है, ऐसा नहीं है कि उसका घर यहाँ है मिला हुआ है कंपनी की तरफ से और वो कहीं यहाँ से पचास किलोमीटर दूर रह रहा है, ऐसा नहीं करेगा, ठीक है। तो ऑनर या एजेंट क्या करेगा, manager को रहने के लिए माइंस के बाउंड्री से पाँच किलोमीटर के डिस्टेंस पे घर प्रोवाइड करेगा। वो तीन दो एक भी हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम क्या है वो पाँच किलोमीटर, उससे ज़्यादा दूरी पे रहने के लिए घर प्रोवाइड नहीं करेगा। और वो manager को क्या करना, वहीं उसी घर में रहना है, ठीक है। अगर इन सबको लेके कोई डाउट होता है कि किसको चार्ज देना है, किसको नहीं देना है, कितना दिन के लिए दे सकते नहीं दे सकते, तो डिसाइड करने का किसके पास पावर है, तो चीफ इंस्पेक्टर। तो manager के ड्यूटीज़, क्वालिफिकेशन या अपॉइंटमेंट, अपॉइंटमेंट को लेकर अगर कोई भी डिस्प्यूट होता है या कुछ बातें नियम समझ में नहीं आती है तो डिसीजन लेने का अधिकार किसके पास है, चीफ इंस्पेक्टर के पास है, ठीक है। नेक्स्ट थर्टीन पॉइंट क्या बोलता है कि कोई भी manager किसी दूसरे माइंस के manager या असिस्टेंट manager या सेफ्टी ऑफिसर के रूप में काम नहीं करेगा। एक manager एक माइंस को ही संभालेगा। जैसे कि वो सब रेगुलेशन फाइव, ये जो रेगुलेशन था इसमें बोल रहा था कि एक manager एक ही माइंस को देखेगा, हो सकता है वो दो तीन माइंस को भी देख सकता है, लेकिन उसके लिए मैक्सिमम पीरियड कितना होना चाहिए, ट्वेल्व मंथ के लिए वो देख सकता है। उस बीच में क्या करना है, अलग माइंस के लिए अलग manager को अपॉइंट करना है। और इसमें डिसीजन लेने का अधिकार किसका है, चीफ इंस्पेक्टर का। तो ये थर्टीन पॉइंट भी यही बोल रहा है ना कि कोई एक manager हो सकता है कि माइंस ए में वो क्या है, manager है, और माइंस बी में जाकर के सेफ्टी ऑफिसर बन जा रहा है, ऐसा काम कोई भी manager नहीं करेगा, ठीक है। एक manager क्या करेगा, एक ही माइंस में manager रहेगा, किसी दूसरे माइंस में चाहे तो नहीं manager बनेगा या फिर कोई छोटा पोस्ट को भी वो एक्सेप्ट नहीं करेगा। अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा कि सब रेगुलेशन फाइव में जो नियम दिया गया है उसके तहत चीफ इंस्पेक्टर से परमिशन लेना पड़ेगा और वो परमिशन मैक्सिमम ट्वेल्व मंथ के लिए ही वैलिड होगा, ठीक है। आगे देखते हैं CMR twenty eight में क्या बोल रहा है कि चार्ज रिपोर्ट ऑफ manager. इसमें क्या बोल रहा है कि सपोज किसी manager का माइंस ए से माइंस बी में ट्रांसफ़र होता है, तो देखते हैं सपोज ये माइंस ए है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि एक्स था पहले manager, अब इसका ट्रांसफ़र हो जा रहा है, इसके जगह क्या हो रहा है, वाई हो रहा है। तो ये एक्स क्या करेगा, वाई को अपना, वो ये वाई जो आएगा ये क्या करेगा, एक्स से उस माइंस के manager का चार्ज लेगा, ठीक है। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, चार्ज रिपोर्ट बोलते हैं। और एक फॉर्मेट जो कि चीफ इंस्पेक्टर जैसा अलग-अलग जगह अलग-अलग टाइप का फॉर्मेट रहता है, उस फॉर्मेट पे जो manager नया आ रहा है और जो पुराना manager जा रहा है, दोनों क्या करेगा, उस फॉर्मेट पे साइन करेगा और वो अपना चार्ज रिलीव होगा, ठीक है।
जो जाता है वो आने वाले को चार्ज दे के जाता है और जो जा, जा रहा है वो वहाँ के माइंस के manager के पोस्ट से रिलीव हो, उसको रिलीव बोलते हैं, ठीक है। और वो चीफ इंस्पेक्टर द्वारा दिए गए फॉर्मेट में साइन दोनों करेगा और उसका एक कॉपी क्या करेगा, वो रीजनल इंस्पेक्टर को सबमिट करेगा। क्लियर? तो ये था कि यानी ये चार्ज रिपोर्ट क्या है कि अगर manager का ट्रांसफ़र हो रहा है, वहाँ दूसरा manager आ रहा है, तो दोनों एक फॉर्मेट जो कि कौन प्रोवाइड कर रहे हैं, चीफ इंस्पेक्टर, उसमें साइन करेगा और उसका कॉपी एक रीजनल इंस्पेक्टर को प्रोवाइड करेगा। यही था क्वालिफिकेशन और appointment of manager. Okay, thank you.